तुम्हारे ब्लड में केल्शिं का लेवल कैसे रेगोलेट होता है इस वीडियो से जानते है मेटखा कॉंसप्ट ए वीडियो को सेव कर लो बाद में बहुत काम आएगी रिवीज़न के मालओ, तुम्हारी बॉड़ी में कल्शिं का लेवल होगया कम तो तुम्हारे parathyroid glands, parathormone नाम का hormone release कर देंगे ये hormone सबसे पहले जाएगा bones के पास parathormone ना bones के अंदर osteoclast नाम के cell को activate कर देता है osteoclast ना bone dissolving cells होते है आयायाय करके bones को खा जाते हैं और वहांसे calcium release करा देते तो bones से release हुआ calcium चला जाता है blood में फिर parathormone जाता है तुम्हारे kidneys के nephron के पास nephron blood से कुछ filtrate निकालते हैं और उसको urine बनाने का process करते है parathormone उस filtrate से सारे calcium ions को reabsorb करके blood में वापस डाल देता है फिर parathormone जाता है तुम्हारे small intestine के पास small intestine में food digest हो रहा है और absorb हो रहा है thyroid gland एक और hormone release कर देगा thyrocalcitonin thyrocalcitonin bones के पास जाता है वहाँ पर पड़े osteoclast को चुप कराता है कहता है इतना सा भी bone नी तोड़ोगे अब तो bone से blood में calcium जाना कर देता है बन साथ में वह blood से calcium में उठा उठा के bone में डालना शुरू कर देता है ब्लड calcium मेंटेन होता है दो होर्मोन से पैराथ होर्मोन से और calcitonin से ऐसे ही और नीट के concept समझने के लिए follow किजिए बायो फेरी को